एक बार किसी एक गुरु के तीन शिष्य थे। अपने गुरु से विद्या का अध्ययन करने के पश्चात जब शिष्य अपने घर की तरफ प्रस्थान करने ही वाले थे तो तीनों शिष्यों ने अपने गुरु से निवेदन करा कि हे गुरुदेव, आपने हमें विद्या का दान दिया और बहुत अच्छी तरह से हमारा पालन पोषण किया, अब हम सब घर जा रहे हैं तो हम आपको गुरु दक्षिणा देना चाहते हैं, बतलाइए आपको हम क्या गुरु दक्षिणा दें। तो गुरु ने कहा कि जाओ, पास में ही जंगल है, जंगल में जाकर कुछ सूखे पत्ते ले आओ जाकर। शिष्यों के मन में बात आई कि गुरुदेव ने मांगा भी तो क्या मांगा, सूखे पत्ते। हमारे गुरुदेव उन सूखे पत्तों से क्या करेंगे। खैर, गुरुदेव की आज्ञा थी कि सूखे जो पत्ते हैं वो मुझे गुरु दक्षिणा में चाहिए। तीनों शिष्य जंगल में गए, सांझ का समय हो चुका हुआ है और थोड़े से ही पत्ते नीचे गिरे हुए हैं। अब शिष्यों ने वो पत्ते उठाए, लेकिन वो पत्ते इतने कम है गिनती में कि तीनों उसको बांट नहीं सकते हैं। अब शिष्य कहते हैं कि गुरुदेव ने पत्ते मंगवाए हैं, अब क्या करें। तो सामने से ही एक व्यक्ति आ रहा था जिसने अपने थैलों के अंदर सूखे पत्ते भरे हुए हैं। तीनों शिष्य उस व्यक्ति के पास गए और जाकर कहते हैं कि श्रीमन, एक निवेदन करना चाहते हैं, आज्ञा हो तो कहें। व्यक्ति ने कहा, हाँ बेटा बोलो, क्या चाहते हो। उन तीनों ने कहा कि आज हमें इन सूखे पत्तों की आवश्यकता पड़ी है, हम अपने गुरुदेव को दक्षिणा देना चाहते हैं, आप हमें ये सूखे पत्ते दे दीजिए। उस व्यक्ति ने कहा, बेटा मैं आपको ये सूखे पत्ते दे तो देता, लेकिन इन्हीं सूखे पत्तों से मैंने घर जाकर अपने बच्चों के लिए भोजन बनाना है, अतः मैं ये सूखे पत्ते आपको नहीं दे सकता। लेकिन पास में ही एक व्यापारी रहता है जो इन पत्तों के पत्तों से पत्तों को इकट्ठे करके छोटे डूने बनाता है, वहां चले जाओ, तुम्हें वहां जाकर सूखे पत्ते मिल जाएंगे। वो बच्चे तीनों विद्यार्थी व्यापारी के पास गए, बहुत सारा पत्तों का ढेर लगा हुआ है, फैक्ट्री लगी हुई है। तीनों बच्चों ने जाकर कहा, सेठ जी कुछ सूखे पत्ते हमें दे दीजिए, हमने अपने गुरुदेव को गुरु दक्षिणा देनी है। तो सेठ ने कहा कि ये सूखे पत्ते, इन सूखे पत्तों को के डूने बनाकर मैं बेचता हूं और इससे मेरा रोजगार चलता है, ये बहुत कीमती है, मैं नहीं दे सकता। तुम यदि मुझे पैसे भी दोगे हाँ, तब भी मैं तुम्हें नहीं दे सकता हूं।
अब तीनों के तीनों जो शिष्य हैं वो थोड़ा सा उदास हुए कि गुरुदेव ने कुछ मांगा और हम उसको ला ना सके। तो उस सेठ ने उन तीनों बच्चों से कहा कि अरे पास में ही एक बुढ़िया रहती है, उसके पास भी सूखे पत्ते हैं, जाकर तुम उस बुढ़िया से ले आओ। ना तो उसने खाना बनाना है, ना ही उसका कोई व्यापार है, तो वो तुम्हें सूखे पत्ते दे देगी। तीनों शिष्य उस बूढ़ी अम्मा के पास गए और जाकर कहते कि अम्मा, सुना है तुम्हारे पास सूखे पत्ते हैं, हमें चाहिए, वो सूखे पत्ते हमें दे दो। तो वो बूढ़ी कहती है कि वो सूखे पत्ते तो समाप्त हो गए, आज मेरे पास वो तीनों सूखे पत्ते नहीं हैं। अब थके मांदे हारे वो तीनों शिष्य अपने गुरु के पास आए और आकर कहते हैं, गुरुदेव हम आपके लिए गुरु दक्षिणा न ला पाए, आपने तो हमसे साधारण सी वस्तु मांगी है, हम वो भी इकट्ठी नहीं कर पाए, हमें क्षमा करें। गुरुदेव कहते हैं कि अरे बच्चों, ये तो तुम्हारी शिक्षा के लिए मैंने तुमसे गुरु दक्षिणा मांगी है, मुझे गुरु दक्षिणा की आवश्यकता नहीं है। तो मैं तुम्हें एकमात्र यही समझाना चाहता हूं कि इस संसार में कोई भी वस्तु सुलभता से प्राप्त नहीं होती है। तुम संसार की तरफ अग्रसर हो रहे हो, अब तुम लोगों ने जाकर काम करना है। प्रत्येक वस्तु दुर्लभ है, किसी वस्तु को तुमने ये नहीं कहना कि ये तो बहुत आराम से मिल जाएगी, इसका क्या है, सूखे पत्ते है क्या, कुछ भी नहीं, लेकिन नहीं प्राप्त हुए। तो इसीलिए ये कहानी हमें यही संदेश देती है कि किसी भी वस्तु को बिना मोल की नहीं जानना चाहिए, किसी वस्तु को छोटा नहीं जानना चाहिए। प्रत्येक वस्तु का मोल होता है और प्रत्येक वस्तु की कोई ना कोई कीमत होती है। हाँ, हमें जब आवश्यकता पड़ेगी तब उसकी कीमत होती है। तो इसीलिए अपने जीवन में प्रत्येक वस्तु का, प्रत्येक व्यक्ति का सम्मान कीजिए। प्रत्येक वस्तु का भी कोई ना कोई मोल है और प्रत्येक व्यक्ति का भी कोई ना कोई मोल है। तो ऐसी शिक्षा हम अपने जीवन में धारण करेंगे। पुनः नई नई प्रेरक कथाएं लेकर आप सबके समक्ष उपस्थित होने का प्रयास रहेगा। तब तक के लिए हंसते रहिए, मस्त रहिए, स्वयं भी प्रसन्न रहिए, दूसरों को भी प्रसन्न रखिए। जय श्री कृष्ण। दंडवत प्रणाम।